हेलो दोस्तों, फिर से आपका एक नए वीडियो के अंदर हार्दिक स्वागत है। जैसा कि वीडियो की थंबनेल में आप सब लोग देख पा रहे हैं, इस वीडियो में अपन बात करेंगे एलपी FORM के रिजेक्शन के बारे में। तो काफ़ी स्टूडेंट्स के पास मेल के ऊपर और टेक्स्ट मैसेज में एक मैसेज सर्कुलेट हो रहा है, जिसमें उन्हें ये बताया गया है कि आपका इन कारणों से आपका एलपी का जो FORM है वो REJECT किया जा रहा है। तो आपको इसको सीरियस लेना है। तो अपन जानते हैं कि कैसे आप चेक करोगे कि आपका FORM ACCEPT हुआ है और REJECT है। तो अगर आपके पास ये मैसेज आया हो तो आपको एक बार ज़रूर चेक करना चाहिए। तो देखते हैं सबसे पहले ये मैसेज क्या है। तो सबसे पहले इनबॉक्स के अंदर आपको सर्च करना है आरआरबी, टेक्स्ट मैसेज भी हो सकता है या मेल पे भी हो सकता है। तो उसके अंदर लिखा हुआ आएगा, dear candidate your grievance has been examined and your application stand rejected for the reason invalid photograph. मतलब ये लिखा गया कि आपका FORM को पूरी तरीके से एग्जामिन किया गया और उसके बाद इनवैलिड फोटोग्राफ मतलब गलत फोटोग्राफ की वजह से आपका FORM REJECT हो गया। तो जैसा कि आप सबको पता है कि आरआरबी की ऑफिशियल साइट पे फोटोग्राफ को और सिग्नेचर की स्पेसिफिक साइज और स्पेसिफिक रेशियो दिया हुआ है कि इस रेशियो के अंदर होना चाहिए। साथ ही के अंदर फोटो और सिग्नेचर साफ नहीं दिखाई दे रहे हैं तो आप मॉडिफिकेशन लिंक पर जाकर उसे ठीक कर सकते हैं, अदरवाइज कल को ये मैसेज आपके फ़ोन में होगा। तो सबसे पहले इसको चेक करने के लिए क्या करेंगे कि आप किसी भी क्रोम ब्राउजर या गूगल ब्राउजर को ओपन कर लेंगे। सबसे पहले आप अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन करेंगे और उसका जो सर्च बॉक्स है यहाँ पे टाइप करोगे जीमेल, टाइप करके आप सर्च करोगे तो आपके सामने खुल के आएगा गूगल मेल। इस पर क्लिक करना है और आपको अपनी मेल आईडी पे पहुंच जाना है। अपनी मेल आईडी पर पहुंचने के बाद अगर आपने आरआरबी का FORM भरा है उसी मेल आईडी को ओपन करा है, आरआरबी FORM के अंदर जो मेल आईडी सबमिट की है उसी मेल आईडी को आपको खोलना है और इसके सर्च मेल के अंदर आपको आरआरबी लिख के सर्च करना है। तो जैसे ही अपन यहाँ आरआरबी लिख के सर्च करते हैं तो आरआरबी लिखे हुए जो भी आरआरबी से जो भी मेल आए हैं आपके पास वो सारे दिखाई देंगे, जिसमें पहला मेल है ओटीपी जनरेट का, दूसरा मेल है FORM सबमिशन का और तीसरा है पेमेंट सक्सेसफुल का। तो इन दोनों मेल को खास करके आपको चेक करना है, पेमेंट सक्सेसफुल और FORM सबमिशन का। तो सबसे पहले अपन FORM सबमिशन वाले को चेक करते हैं। तो जैसे ही मैं FORM सबमिशन वाले को जैसे ही मैं FORM सबमिशन वाले मेल को खोलता हूँ तो यहाँ पर लिखा है you have successfully submitted your application for the post of assistant loco, successfully submit कर दिया है। इसके साथ हम अगले मेल को खोलेंगे जिसमें अपने को पेमेंट की डिटेल मिलेगी और इसमें पेमेंट का स्टेटस सक्सेस आना चाहिए। जो आपका आरआरबी से जो पेमेंट का मेल आया है उसके अंदर यहाँ पे सक्सेस दिखाना चाहिए, फेल्ड नहीं दिखाना चाहिए, तभी आपका FORM एक्सेप्टेड है, अदरवाइज आपका FORM REJECT हो चुका है। तो ये दोनों मेल आपके फ़ोन के अंदर होने नेसेसरी, आपकी मेल आईडी पे आने नेसेसरी है। इसके साथ आगे अगर मैं बात करता हूँ कि सिग्नेचर और फोटो की दिक्कत कहाँ पे आती है, तो जैसा कि ये किसी स्टूडेंट्स का FORM है जिसके अंदर आप फोटो देख सकते हो कि फोटो बिल्कुल साफ विजिबल हो रहा है और साथ में बैकग्राउंड है, बैकग्राउंड वाइट बैकग्राउंड है। ऐसे ही अगर मैं सिग्नेचर की बात करूँ तो सिग्नेचर भी अपना कंप्लीट विजिबल हो रहा है। तो इस तरीके से आप पता लगा सकते हो। आपका पहले आपको मॉडिफिकेशन MODIFICATION LINK ओपन करना है, उसके साथ अपनी आरआरबी की आईडी लॉगिन करनी है और व्यू FORM पे क्लिक करना है। अंदर जाके जैसे ही व्यू FORM पे क्लिक करोगे तो आपके सामने पूरा FORM निकल कर सामने आएगा, जिसके अंदर आपको कुछ ऐसे फोटोग्राफ और सिग्नेचर विजिबल होनी चाहिए, ऐसे कंप्लीट विजिबल होने चाहिए, ना तो एक तरफ छोटे से विजिबल होने चाहिए, इनकी साइज मतलब कंप्लीट बड़े साइज के अंदर और एकदम साफ विजिबल होनी चाहिए, और आपके सिग्नेचर भी एकदम कंटिन्यूस राइटिंग के अंदर होने चाहिए। तो ऐसे आप चेक कर सकते हैं। और रिलेटेड वीडियो देखना है तो लास्ट में जाके दिए गए टैब पर क्लिक करके आप उस वीडियो पर भी जा सकते हैं, जैसे मैं, जिसमें मैंने कंप्लीट जानकारी दी है कि आप कैसे अपने सिग्नेचर और फोटो में मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। और आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और ऐसा कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। और साथ ही रेलवे रिलेटेड ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही हमें ये भी बताएं कि आपने FORM kis zone se अप्लाई किया है और आप कहाँ के रहने वाले हो। धन्यवाद।